यहाँ पर एक क्वेश्चन है the radical, ठीक है, यानी ये क्या हो जाएगा, बेंजिल का फिर radical है ये, ठीक है, बेंजिल का फिर radical is aromatic, ये क्या है, aromatic है, because it has, क्योंकि इसके पास क्या होता है, तो यहाँ पर आंसर आएगा C, six P orbitals and six unpaired electrons. ये किस तरह से होगा, आइए हम देखते हैं। देखो इतना तो हम जानते हैं कि according to Huckel rule, Huckel ने क्या कहा, क्या फार्मूला दिया हमें हेकल ने, four n plus two pi electrons, ठीक है ना। यानी जब इलेक्ट्रॉन्स क्या हो, टू पाई हो, सिक्स पाई हो, टेन पाई हो, फोर्टीन पाई हो, ठीक है ना, ये इतने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो क्या होते हैं, aromatic होते हैं। तो यहाँ पे जो है हमारे ये सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है ना, हेकल रूल से aromatic तो aromatic तो है, जैसा कि हमें क्वेश्चन में बताया जा रहा है। दूसरी बात क्या है कि ये प्लेनर होना चाहिए। दूसरी बात क्या है कि रिंग को aromatic होने के लिए क्या होना चाहिए, प्लेनर होना चाहिए। तो ठीक है कि हम जानते हैं कि सिंगल बॉन्ड क्या होता है, S P three hybridization, double bond S P two hybridization और ट्रिपल बॉन्ड में एस पी हाइब्रिडाइजेशन होता है। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो हर कार्बन क्या है, एस पी टू हाइब्रिडाइज्ड है, ठीक है, यानी हर कार्बन, सारा कार्बन क्या है, डबल बॉन्ड वाला है, सारा कार्बन क्या है, डबल बॉन्ड वाला है, ठीक है, यानी एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन है, क्योंकि एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन जिनमें होता है वो क्या होते हैं, ट्रायंगुलर प्लेनर होते हैं, ठीक है ना, प्लेन में होते हैं। तो ये भी जो aromatic की पहचान है। तो एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन होता है जो कि क्या होता है, प्लेन में एक दूसरे से 120 डिग्री पर ये होते हैं, ठीक है ना, इसके ऑर्बिटल्स कार्बन के, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो इसमें एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन है, किस तरह से है हम देखते हैं। कार्बन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है, सिक्स इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, one s two, two s two और टू पी टू। सबसे लास्ट शेल में हाइब्रिडाइजेशन होता है, हम देखेंगे क्या है, टू एस टू है, यानी एस ऑर्बिटल, उसके अंदर कितने, दो इलेक्ट्रॉन्स हैं। फिर पी ऑर्बिटल है, पी में तीन ऑर्बिटल होते हैं, इसमें दो इलेक्ट्रॉन्स हैं। ये ग्राउंड स्टेट होती है कार्बन की, और हम जानते हैं एक्साइटेड स्टेट में क्या होता है, यहाँ का एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर एक्साइट होके पी ऑर्बिटल यानी पी जेड में चला जाता है। तो क्या हो जाता है यहाँ पर, एक इलेक्ट्रॉन बचता है और यहाँ पर सब हाफ फिल्ड हो जाते हैं, ठीक। ये एस है और ये पी एक्स, पी वाई और पी जेड, तीन ऑर्बिटल है। तो यहाँ पर क्या होता है हम जानते हैं, बेंजीन के कार्बन में S P two hybrid, S P two hybridization होता है, यानी एक एस और दो पी ही हाइब्रिडाइजेशन में भाग लेते हैं और एक ये जो याला है, है ना, पी जेड, ये क्या रहता है, अनहाइब्रिडाइज्ड रह जाता है, ठीक। तो हम देखें कि जैसे हाइब्रिडाइजेशन होता है तो क्या स्ट्रक्चर होती है एस पी टू की, है ना, ठीक है। तो जब एक एस, जब एक एस और दो पी हाइब्रिडाइजेशन में भाग लेते हैं तो क्या होते हैं, ये इस तरह से जो है इनका हाइब्रिडाइजेशन होता है, ये पी वाई और ये मिलके क्या होते हैं, आपस में मिक्स हो जाते हैं और क्या बनाते हैं, सेम एनर्जी वाले, चाहे एस और पी की एनर्जी में थोड़ा डिफरेंस रहे, है ना, लेकिन जब ये एनर्जी का रिडिस्ट्रीब्यूशन करते हैं और सेम एनर्जी वाले जितने ये, अ, एटॉमिक ऑर्बिटल्स होते हैं वन टू और थ्री, उतने ही क्या बनाते हैं, हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल वन टू और थ्री, ठीक है ना, तीन S P two hybridised orbital बनाते हैं, ठीक है ना। और सब में क्या क्या है, एक एक इलेक्ट्रॉन है, ये हमने देखा एक इसमें, एक इसमें, एक इसमें, तो इनमें भी एक एक इलेक्ट्रॉन होते हैं। और एक या क्या होता है, अ, पी जेड वाला अनहाइब्रिडाइज्ड रह जाता है, यानी ये ऐसा ही पड़ा रह जाता है, इसमें एक इलेक्ट्रॉन होता है, ठीक है ना। तो ये हमारा S P two hybridised orbital होता है, ठीक है, जिसमें ये क्या होता है, अनहाइब्रिडाइज्ड रह जाता है, ठीक है ना, ये संकरित नहीं होता। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा बेंजीन रिंग में, क्या हो जाएगा बेंजीन रिंग में, हमने क्या देखा एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन में ये जो है पंखे जैसा एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन और एक है अनहाइब्रिडाइज्ड, ठीक है ना। अनहाइब्रिडाइज्ड को हम अलग कलर से बता देते हैं, ठीक। फिर यहाँ पे जो है नेक्स्ट जो है क्या हो जाएगा, इधर वाले कार्बन का, ठीक है, इधर वाले कार्बन का, ठीक है, यहाँ पर भी एक अनहाइब्रिडाइज्ड, ठीक है, ऑर्बिटल। फिर नेक्स्ट कार्बन लें हम, तो क्या हो जाएगा नेक्स्ट कार्बन में, यहाँ पर अगर हम देखें तो ये पंखे जैसा स्ट्रक्चर, ये हो गया यहाँ पर। और यहाँ पर अगर हम देखें तो फिर एक अनहाइब्रिडाइज्ड रह जाएगा। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो हमने क्या देखा था कि हमारे हर इस ऑर्बिटल में एक इलेक्ट्रॉन है और एक इसमें था। यहाँ पर हर इसमें एक इलेक्ट्रॉन है, ठीक है ना। एस पी थ्री हाइब्रिडाइज्ड, एक यहाँ, एक यहाँ, यहाँ, ठीक है ना। चार इलेक्ट्रॉन्स थे, ये चार इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है, ये चार इलेक्ट्रॉन्स, ठीक। तो यहाँ से ये इससे क्या करेगा, ओवरलैपिंग करेगा, बॉन्ड बना लेगा। यहाँ पे ये इससे ओवरलैपिंग करेगा, बॉन्ड बना लेगा, ये इससे बनाएगा, ये इससे बनाएगा, ये इससे और ये इससे, ये हमारा बेंजीन रिंग तैयार हो गया, ठीक है। और यहाँ पर क्या रहता है कि ये जो अगर हम देखें तो सबसे पहले हमने क्या देखा, हमारे क्वेश्चन में क्या था, तो ये हमारे क्वेश्चन से one two three four five six, six P unhybridised orbital हो गए, ठीक है ना। और इनके अंदर क्या है, सिक्स, ये सिक्स पी पहले हमारे ऑर्बिटल्स हो गए, और इनके अंदर क्या है, सिक्स जो है अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं जो अभी पेयर नहीं हुए हैं, ठीक है, ठीक है ना। तो ये हमारा आंसर क्या होगा, सी होगा, जिसमें क्या कह रखा है कि एरोमेटिसिटी के लिए क्या है, सिक्स पी अनहाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल हमारे ये रेड वाले है ना, और इनमें क्या है, सिक्स अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं, जो कि बाद में ये पेयर हो ही जाते हैं। किस तरह से होंगे, किस तरह से होंगे, इसका एक इलेक्ट्रॉन, इसका एक, ये पाई बॉन्ड बन गया, एक इसका, एक इसका, ये पाई बॉन्ड बन गया। हम जानते हैं दो बॉन्ड होते हैं, एक सिग्मा और एक पाई होता है, सिंगल बॉन्ड सारे सिग्मा होते हैं, ठीक है ना। और यहाँ पर क्या होगा, अब इसका एक इलेक्ट्रॉन, इसका एक इलेक्ट्रॉन साइड वाइज ओवरलैपिंग करेंगे। हम जानते हैं साइड वाइज ओवरलैपिंग से क्या बनते हैं, पाई बॉन्ड बनते हैं, ठीक है ना। तो ये अनपेयर्ड सिक्स, सिक्स इलेक्ट्रॉन्स जो है ये यहाँ पर पेयर बनाकर पाई बॉन्ड बेंजीन रिंग के अंदर बना लेते हैं, ठीक है ना। तो हम जानते हैं ये जो aromatic होता है हमारा बेंजीन रिंग, ठीक है ना, तो ये इस वजह से हमारा बेंजीन रिंग aromatic होता है। और यहाँ पर जो ये इलेक्ट्रॉन जो एक एक बच रहे हैं जो बाकी, यहाँ से क्या होता है, एक हाइड्रोजन अपना एक इलेक्ट्रॉन लेकर, ठीक है ना, तो ये हमारा कार्बन और ये सी एच, तो ये सी एच बन गया। फिर यहाँ पर अगर हम देखें सब तरफ तो एक एक इलेक्ट्रॉन ने बॉन्ड बना लिया, यहाँ पर एक हाइड्रोजन आकर ये अपना एक इलेक्ट्रॉन लेके एक हाइड्रोजन यहाँ जो है ओवरलैपिंग कर लेगा, एक हाइड्रोजन यहाँ पर आ जाएगा अपना एक इलेक्ट्रॉन लेके अपोजिट डायरेक्शन वाला, एक यहाँ पर आ जाएगा हाइड्रोजन, यहाँ पर तो जो है वो जुड़ा हुआ है अपना, है ना, ये जुड़ा हुआ है बॉन्ड से सी एच टू, तो यहाँ पर हाइड्रोजन नहीं होगा। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो एक हाइड्रोजन यहाँ पर पेयर हो जाएगा, एक हाइड्रोजन यहाँ पर पेयर बना लेगा, बॉन्ड बना लेगा। ये जो है हमारे हर तरफ सी एच बॉन्ड और यहाँ पर हाइड्रोजन नहीं है, ठीक, क्योंकि यहाँ पर सी एच टू अटैच है, ये सी एच और ये सी एच जो है हमारा कार्बन से हाइड्रोजन एक एक इलेक्ट्रॉन से जुड़ जाता है, यह हमारी पूरी बेंजीन रिंग तैयार हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर आंसर हमारा सी, सिक्स पी ऑर्बिटल्स और सिक्स पी और जो है सिक्स पी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स इसमें होते हैं, ठीक है। Thanks for watching.